हेलो स्टूडेंट्स, मैं SHRI RAM ACADEMY से। तो आज हम पढ़ते हैं षष्ठ पाठ, है ना। हमने पंच पाठ में पढ़ा था विद्या महिमा, अब पढ़ेंगे इसमें मम दिनचर्या, ठीक है ना। मम दिनचर्या में हमारी दिनचर्या कैसी होनी चाहिए, हमारा दिन शुरुआत हमारे दिन की कैसी होनी चाहिए, इसके बारे में इसमें बताया जाता है। तो इसमें देखिए द्वितीय विभक्ति का बोध होगा इस पाठ में, ठीक है ना। हम आपको इंगित करेंगे बीच बीच में, आप समझने की कोशिश करेंगे, ठीक है। तो देखिए इसमें कई पात्र हैं, ठीक है ना। इसमें चित्र से अंकित होता है, तो हम आपको इंगित करते जाएंगे, आप समझिएगा। रमेशः, देखिए रमेशः क्या है, प्रातः त्वं कदा उष्ठयन्ति। रमेशः तुम प्रातः सुबह कितने बजे उठते हो? तो मोहन बोलता है अहम प्रातः पंचवादने उत्तिष्ठामि, मैं पाँच बजे क्या करता हूँ, उठता हूँ, ठीक है ना। अहम मीन्स मैं, प्रातः मीन्स सुबह, पंचवादने मीन्स पाँच बजे, उष्ठियाम मीन्स उठता हूँ, है समझ में। तो देखिए यहाँ पे पहले लिखा है प्रातः, प्रातः त्वं कदा उष्ठ, उष्ठ, उत्तिष्ठियासि, है ना। तो यहाँ पे क्वेश्चन कर रहा है रमेश किससे, मोहन से। तो मोहन आंसर देता है कि अहम प्रातः पंचवादने उत्तिष्ठामि, मैं पाँच बजे उठता हूँ प्रातः, ठीक है। अब देखिए रमेश, अनंतरम तुम किम करोसि, तुम क्या करते हो। सबसे पहले उठकर क्या करते हो, उठने के बाद तुम क्या करते हो। तो मोहन बताता है अहम प्रथमम गुरुम ईशम चा प्रणमामि, पश्चात मातरम पितरम चा नमामि। मोहन कहता है कि अहम प्रथमम, मैं सबसे पहले अपने गुरु फिर ईश्वर को प्रणाम करता हूँ, तत्पश्चात मैं अपने माता पिता को भी प्रणाम करता हूँ, ठीक है ना, उनको नमस्कार करता हूँ। सबसे पहले उठकर अपने गुरु का, इसके बाद ईश्वर का, उसके पश्चात अपने माता पिता को नमन करना चाहिए। तो आप लोग भी ऐसा करते कि नहीं करते हैं? करते हैं ना? हाँ बिल्कुल। सबसे पहले उठकर अपने गुरु को और फिर ईश्वर को, फिर अपने माता पिता के पैर छूकर नमस्कार करना चाहिए, ठीक है ना, जैसा कि इस मम दिनचर्या पाठ में बताया गया है, ठीक है। आगे देखें, रमेश क्या बोलता है, ततः किम करोसि, और क्या करते हो, और क्या करना चाहिए। तो मोहन बोलता है तथा अहम नित्य क्रियम करोमि, मैं नित्य क्रिया करके, है ना, सुबह उठते हैं हम तो बाथरूम जाते हैं, वॉशरूम जाते हैं, फिर फ्रेश होने के बाद क्या करते हैं, स्नानम करोमि ततः प्राणायाम स्वल्पाहम च करोमि, पश्चात सार्ध सप्तवादने विद्यालय गच्छामि, तत्र पठान पठामि, सुलेखम लिखामि लेखामि च, ठीक है ना। मैं क्या करता हूँ, ततः उठ, मोहन बोलता है कि ततः अहम नित्य क्रिया, मैं नित्य क्रिया करने के बाद सब कुछ नहाने धोने के बाद स्नान करता हूँ, है ना। फिर इसके बाद प्राणायाम, प्राणायाम यानी कि क्या करता है, योगा करता है, ठीक है ना। प्राणायाम स्व स्वल्पाहार और क्या करता हूँ, उसके बाद थोड़ी बहुत नाश्ता करता हूँ, स्वल्पाहार उसको बोलते हैं। फिर पश्चात सार्ध सार्ध सप्तवादने, यानी सात तीस पर, साढ़े सात बजे, इसे लिखा सर्ध सार्ध सप्तवादने, यानी कि सात तीस पर क्या करता है, विद्यालय के लिए जाता है। विद्यालयम गच्छामि, तत्र पठान पठामि सुलेखम लिखामि लिखामि लेखामि चा, मैं क्या करता हूँ, सुलेख लिखता और लिखाता हूँ, ठीक है। फिर देखिए रमेश क्या पूछता है, मोहना तत्र त्वं का का भाषा पठसि, मोहन तुम तुम कौन कौन सी भाषा पढ़ते हो, ठीक है ना। तो मोहना बोलता है अहम हिंदी भाषां संस्कृत भाषायाम आंग्ल भाषायाम चा पठामि। मैं क्या करता हूँ, हिंदी भाषा, संस्कृत भाषा और आंग्ल भाषा च पठामि। तो बच्चों सुनिए, हमारी तीन ही भाषाएं हैं, ठीक है ना। हमारी प्रथम भाषा जो है मातृभाषा जिसे कहते हैं वो हिंदी है। द्वितीय भाषा हमारी अंग्रेजी है जिसे आंग्ल भाषा कहते हैं, और हमारी तृतीय भाषा संस्कृत है इस समय की, आज की डेट में। पहले हमारे सबसे पहले प्राचीन भाषा, और अगर प्राचीन भाषा की बात आ रही है तो सबसे प्राचीन और सबसे प्रथम भाषा हमारी कौन थी, संस्कृत ही थी। हमारे जो वेद हैं, है ना, हमारे जो श्लोक्स हैं, हमारे जो ग्रंथ हैं, वो सब किस में लिखे हुए हैं, संस्कृत में लिखे हुए हैं, ठीक है ना। तो सब अगर पूछा जाए कभी कि सबसे अति प्राचीन भाषा कौन सी है, प्राचीन भाषा तो हमारी क्या है, संस्कृत है, क्योंकि संस्कृत का ही अनुवाद हिंदी में किया गया है। तो सबसे पहली भाषा कौन सी है, हिंदी, फिर दूसरी अंग्रेजी और तीसरी क्या है, संस्कृत। और अब तीनों ही भाषाएं पढ़ी और पढ़ाई और सीखी जाती हैं। आया समझ में? अब सेकंड पार्ट में देखिए थर्टी वन पेज में रमेश बोलता है एता सर्वम भाषा तुम पठसि, है ना, और तुम तुम्हें कौन सी सभी भाषाएं अच्छी लगती हैं, किंतु रुचिकरा सरला चा भाषा का अस्ति, उसमें से तुम्हें कौन सी सरल भाषा लगती है मुझे बताओ, ठीक है। तो मोहन बोलता है संस्कृत भाषा अति रुचिकरा सरला चा अस्ति, यानी संस्कृत भाषा मुझे बहुत ही रुचिकर और सरल चास्ति, है ना। मुझे संस्कृत भाषा जो है बहुत ही रुचि, मानी मुझे सबसे अच्छी भाषा क्या लगती है, संस्कृत भाषा लगती है, और जो सरल है, क्या है, रुचिकर यानी कि अच्छी, है ना। रुचिकर मीन्स क्या होता है, रुचिपूर्ण, यानी कि रोमांचक, रुचि, है ना, जिसमें हमारी रुचि इंटरेस्ट हो। हमारे सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट हमें संस्कृत भाषा में है और हमें सरल भी है, इसलिए कहा गया है संस्कृत भाषा अति रुचिकरा सरला चा अस्ति। फिर देखिए रमेश बोलता है पठनानंतरम किम किम करोसि त्वम, है ना, पढ़ने के बाद तुम क्या करते हो, ठीक है ना। मोहन बोलता है अहम सार्ध द्वादशवादने अग्रहम आगच्छामि, है ना, मैं बारह तीस पर क्या करता हूँ, अपने घर आ जाता हूँ, ठीक है ना। आगच्छामि आगच्छामि, तदा भोजनं करोमि, अनन्तरं गृहकार्यं करोमि और सायंकाले खेलामि तथा भोजनं कृत्वा दूरदर्शनं पश्यामि, अनन्तरं नववादने शयनं करोमि। ठीक है ना? तो क्या करता है ये? यानी ये क्या करता है? मोहन बोल रहा है कि मैं क्या करता हूँ रमेश के पूछने पर, तो ये मोहन करता है अहम सार्धद्विवादने, ये क्या करता है? घर, गृह अपने घर को आता है, इसके बाद तदम भोजनम करोमि, भोजन करता है, फिर उसके बाद अनंतरम गृह कार्य करता है, फिर साया काल में यानी शाम के समय खेलने जाता है, तथा फिर भोजन करने के बाद ये क्या करता है? दूरदर्शन देखता है, है ना? दूरदर्शन में समाज, दूरदर्शन पश्यामि, पश्यामि मीन्स देखना होता है, और दूरदर्शन ये चैनल है, ठीक है ना? अनंतरम नौ वादने शयनम करोति, और मैं नौ बजे क्या करता हूँ? शयनम, शयनम मीन्स क्या हो जाता है? मैं सो जाता हूँ। आया समझ में? तो षष्ठ पाठः मम दिनचर्या में इसमें द्वितीय भक्ति व्यक्ति का बोध होता है। इसमें पहला व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति से बात करता है तो यहाँ पे त्वम है, त्वम यानी तुम, यानी द्वितीय विभक्ति, और अहम मीन्स मैं, क्या हो गया? मैं और तुम, अहम मीन्स मैं और तुम मीन्स तुम। तो यहाँ पे मैं और तुम यानी भी द्वितीय विभक्ति का बोध होता है, यानी पहला व्यक्ति दूसरे व्यक्ति से बात करता है, इसलिए इस पाठ में हर जगह द्वितीय विभक्ति का बोध होता है। आया समझ में? तो इसमें आपने देखा कि वो कितने बजे उठता है, फिर कितने बजे क्या अपने नित्य कार्य करता है, सबसे पहले किसको प्रणाम करता है, कब नहाता है, कब पढ़ने जाता है, इन सब का उसने अपने दिनचर्या अपनी अपने किसी सहपाठी मोहन को बताता है रमेश, ठीक है ना, और संस्कृत में बताता है। और ये हमारा पाठ यहाँ से समाप्त होता है, ठीक है ना। बहुत इंटरेस्टिंग पाठ था। हमें सुबह इतने ही बजे उठना चाहिए, है ना, और रोज़ नित्य क्रिया करनी चाहिए। नित्य क्रिया करने के बाद हमें योगा क्लास प्राणायाम भी करना चाहिए और हमें विद्यालय रोज़ जाना चाहिए, अच्छे से पढ़ना चाहिए, गृह कार्य करना चाहिए, खाना भोजन के समय भोजन, खेलने के समय खेल और पढ़ने के समय अपना पढ़ना, गृह कार्य करना, और फिर इसके बाद हमें जल्दी ही सोना चाहिए। इसलिए कहा गया है जल्दी सो और जल्दी उठो, ठीक है ना। इसके बाद देखिए एक पदेन एक वाक्येन और निम्नलिखित द्वितीय भक्ति के शब्द जो कोष्टक में लिखे हुए गए हैं वो हम आपको पीडीएफ के माध्यम से क्लासरूम में ऐड कर देंगे, तो आप उसको देखकर अपनी नोटबुक में नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। तो धन्यवाद स्टूडेंट्स, thank you.